Hey guys welcome back. तो आज हम डिस्कस करेंगे royal Enfield में airfilter के बारे में। तो गाइस ये मेरा बी एस फोर मॉडल है, तो मैं इसमें डिस्कस करूंगा कि royal Enfield में जो airfilter है उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसको कितने किलोमीटर बाद चेंज करना चाहिए और उसको कैसे क्लीन रखें। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा airfilter के बारे में, फिर मैं battery पर भी आऊँगा। तो गाइज़ चलिए मैं airfilter को ओपन करता हूँ। तो आपको पता है ये यूजुअली royal Enfield में बेसिकली ये राइट साइड होता है, तो मैं यहाँ ऑन करता हूँ, इसको खोलता हूँ। तो देखिए ये है airfilter। मैं बता दूँ कि ये जो airfilter ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है बाइक के लिए। ओवरऑल आप इसको ऐसे समझे कि ये जो बाइक है उसका ये नोज़ है, जैसे कि हम लोग नोज़ से सांस लेते हैं उस तरह बाइक भी यहाँ से सांस लेता है, बोले तो एयर लेता है, ठीक है। तो सबसे पहले बताएंगे कि जो airfilter है वो करता क्या है ना कि जो भी, अब देखो फ्रेंड्स, आपको तो इतना बेसिक पता हो कि जो इंजन है इसमें क्या होता है, कंबशन होता है, इसमें जो ब्लास्टिंग होता है इसकी वजह से आपका बाइक रन करता है, ठीक है। तो जो भी ब्लास्टिंग के लिए जो भी कंबशन अंदर होता है उसके लिए क्या चाहिए, एक प्रॉपर ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और ऑक्सीजन चाहिए वो भी प्योर ऑक्सीजन चाहिए। अगर प्योर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो अच्छा से कंबशन होगा नहीं। तो ये जो airfilter होता है ना, इसमें क्या रहता है कि एक छोटे-छोटे चैम्बर्स रहते हैं। देखिए एक छोटे-छोटे यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा मेरा गंदा हो गया है। तो ये जो होते हैं ना, ये क्या करते हैं, जब इसमें से एयर आता है, जब यहाँ से जब एयर पास होता है ना, तो एयर को ये पूरा क्लीन करता है। एक्चुअली एयर में जितने भी छोटे-छोटे डस्ट पार्टिकल रहते हैं उसको ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, अपने में एब्जॉर्ब करता है और पूरा प्रॉपर क्लीन एयर भेजता है। और जब क्लीन एयर जाएगा अंदर तो उससे क्या होगा, प्रॉपर कंबशन मिलेगा, जिस कारण आपका जो बाइक है वो स्मूथ रन करेगा, ठीक है। और अगर ये चीज़ गंदा रहा तो आपका इंजन में अच्छा कंबशन नहीं होगा, अच्छा से जब कंबशन नहीं होगा तो प्रॉपर गाड़ी को पिकअप नहीं मिल पाएगा, अच्छा से वो रन नहीं कर पाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि airfilter को आप हमेशा चेंज करते रहें। बहुत ईजी है यार, आप खुद से भी कर सकते हो। आप, अ, royal Enfield के स्टोर जाओ, ये आपको 200 से 300 के बीच में आपको मिल जाएगा। इसको आप लो, चेंज कर सकते हो। यहाँ पे एक स्क्रूप है, इसको खोलोगे खुद से चेंज कर सकते हो, इतना तो आप खुद से कर ही सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि airfilter जो है, आ, बहुत लोग सोचेंगे कि airfilter को कितने किलोमीटर में चेंज करना चाहिए। तो मैं बता रहा हूं कि यार बेस्ट है कि आप इसको पर 3000 किलोमीटर, पर 3000 किलोमीटर पर आप इसको चेंज करें। तो जब ये चेंज हो जाएगा ना, तो इससे क्या होगा कि आपके जो बाइक में जो प्रॉपर एयर फ्लो होगा, मतलब कि यहाँ से जो, जो भी पार्टिकल्स एयर के आएंगे वो अच्छे से फ़िल्टर होंगे, और अच्छे से फ़िल्टर होंगे उसके बाद अच्छा से कंबशन होगा। तो ये है आपका अच्छा से प्रॉपर कंबशन। अब बहुत लोग बोलेंगे कि इसको कैसे चेंज करें? तो आप सिंपली जाएँ स्टोर में, Royal Enfield के शोरूम में ही चले जाएँ, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा, आप खुद से चेंज कर सकते हो यार। आपके पीछे उधर किट दिया हुआ रहता है, उससे आप चेंज कर सकते हो। ओके, तो ये था कुछ बेसिक चीज़। बहुत लोग सोचेंगे ये क्या है बेसिक, तो मैं बेसिक ही चीज़ अभी बता रहा हूँ। बहुत लोग को ये भी नहीं पता, बहुत लोग को शायद पता होगा, मेरे को लगता है एट्टी परसेंट लोग को पता होगा, लेकिन तब भी ट्वेंटी परसेंट लोग को तो नहीं पता है ना, तो उन लोग को मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो बस यही चीज़ है। आ, और इसका एक एक और इम्पोर्टेंस है कि अगर अगर ये आप चेंज करेंगे ना, तो इससे क्या होगा कि बाइक का लाइफ बढ़ेगा, बाइक का लाइफ बढ़ेगा, आपका इंजन पे कम लोड पड़ेगा। और एक्चुअली देखो ये चीज़ अगर गंदा हो जाता है, अब मैं बताऊंगा कि इसको साफ़ कैसे करें। तो साफ़ करने का मैं बता रहा हूँ, इसको आप खोलना, ठीक है। कोई भी एयर जहाँ पे हवा को भरा जाता है बाइक के टायर में, कहीं पर भी, उनके पास एक प्रेशर वाला मशीन रहता है, ठीक है, जिससे एयर निकलता है स्पीड से। इनको खोलना, यहाँ से स्क्रू को लूज़ करना, खोलना और पूरा अच्छे से एयर से आप साफ़ कर सकते हो। और ये साफ़ करना आप हर 500 किलोमीटर पे करो, ठीक है। 500 किलो पर इसको क्लीन करते रहो, इतने जिसमें यहाँ डस्ट जमा हुआ है ना, इसको क्लीन करो। अगर ये डस्ट जमा रहेगा तो अच्छा से airfilter नहीं होगा। और फिर जब इसको क्लीन कर लोगे फिर लगाओ, लेकिन हाँ एवरी 3000 किलोमीटर पर आप एक न्यू airfilter लगा लो, कोई महंगा नहीं आता है, 200 से 300 के बीच आता है। चलो मैं अब आता हूँ battery पे, इसको मैं क्लोज़ करता हूँ। तो battery में मैं कुछ बताऊँगा नहीं यार। हाँ battery ना, battery मैंने चेंज किया था अप्रॉक्स थ्री इयर्स के बाद मैंने battery चेंज किया, क्योंकि मेरा battery पूरी तरीक़ा से डाउन हो चुका था battery. तो थ्री इयर्स में मैंने अपना Royal Enfield का battery चेंज किया। इसमें लगा हुआ था एमरॉन का battery, अब मैंने लगवाया है एक्साइड का battery. तो ये है battery का सेक्शन। सॉरी यार, <laughs> ये battery का नहीं है यहाँ, सॉरी हाँ यहाँ पे किट मिलता है, यहाँ यहीं पे यहीं पे रहता है, इससे आप यूज़ कर सकते हो। ओके, तो इसमें स्क्रू वगैरह है, बेसिक गियर्स जिससे आप खोल सकते हो airfilter. अब मैं आता हूँ battery पे। देखो ये है battery का सेक्शन, यहाँ पे battery मैं इसमें सिर्फ एक बेसिक चीज़ बताऊंगा जो बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। देखो ये रहा battery. तो ये battery में बस मैं एक चीज़ आपको बताऊंगा। battery तो देखो भाई तीन साल में चेंज कर लेना, बाइक के लिए अच्छा रहता है। और यार Royal Enfield में एक प्रॉब्लम है, अगर battery नहीं रहा ना, बहुत लोग सोचेंगे कि battery नहीं है तो क्या हुआ, किक मार के स्टार्ट कर लेंगे, लेकिन नहीं, battery रहेगा तभी किक से आप स्टार्ट कर सकते हो, वरना नहीं। उसके लिए अगर आपको करना है तो अलग से किट लगाना पड़ता है। जो भी है सबसे ध्यान रखना भाई एक चीज़, जो भी यहाँ पे आप रेड कलर का देख रहे हो ये हमेशा प्लस साइन में जुड़ेगा, और ये जो ब्लैक है ऑलवेज इन माइनस साइड। तो ये चीज़ याद रखना भाई, गलती मत कर देना, ब्लैक और रेड में कंफ्यूज मत हो जाना, हमेशा रेड प्लस में और ब्लैक माइनस में, ठीक है। तो बस ये बेसिक छोटा सा जानकारी, I hope कि आपको कुछ कुछ तो समझ आया होगा। तो thanks for watching friends. I hope कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you.